जिस तरह से आपने बताया था कि मिट्टी की जांच किस तरीके से करानी चाहिए, 15 सेंटीमीटर कैसे अंदर खोलना है, खोदना है, वी शेप में पूरे खेत में से, हर खेत में से एक नमूना, तो पानी की जांच का भी एक विशेष तरीका होना चाहिए।
जी हाँ, बिल्कुल तरीका है।
जरूर आपसे जाना चाहेंगे।
किसान भाइयों, पानी की जांच कराने के लिए आपका जो बोरवेल है या ट्यूब जो भी है, कुआं है, उससे शुरू में पाँच सात मिनट उसको पाँच सात मिनट बोरवेल को चला के उसका पानी निकाल दें, जो पाइप वगैरह में जो पानी भरा हुआ है वो निकल जाए।
जी। ठीक।
इसके बाद प्लास्टिक की बोतल लें। बोतल बिल्कुल साफ़ होनी चाहिए, किसी दवाई की या किसी रसायन की या किसी इस कीटनाशी की इस तरह की कोई बोतल नहीं होनी चाहिए, साफ बोतल हो सकती है, जिसमें अपने पीने के पानी की जो बोतलें आती हैं वो बिल्कुल सही रहती है।
अच्छा। वो ठीक है। हम्म हम्म।
उसको उस पानी से अच्छी तरह धो लें और उसको पूरी ऊपर तक बोतल को पानी से भर लें, जिससे उसमें हवा ना रहे, बोतल में हवा ना रहे, और उसको पूरी ढक्कन को अच्छी तरह कसकर बंद कर दें।
ठीक है।
ये मिट्टी पानी का नमूना लेने की विधि है। पानी का नमूना लेने के बाद उसको अधिक समय तक अपने पास नहीं रखना चाहिए।
अच्छा।
पानी के नमूने में काफ़ी फ़र्क पड़ता है जांच में, जांच परिणामों में। अगर पानी का नमूना आठ दस दिन आपने अपने लेने के बाद आठ दस दिन अपने पास रख लिया तो उसके परिणामों में काफ़ी अंतर आ जाता है।
जी।